चट पुजा के लिए चार दिन बहुत ही महत्पूर्ण माना जाता है जिहां जैसे नहाखा, खर्णा, साज्या, अर्ग, सुर्योदे अर्ग चट की पुजा में गन्ना, फल, डाला और सूत आधी का प्रयोग किया जाता है मानेताओं के अनुसार छटी मैया को भगवान सुरी की बहन बताये लिया है इस परव के दोराओं छटी मैया के अलावा भगवान सुरी की भी पुजा अराधना होती है कहा जाता है कि जो व्यक्ति इन दोनों की अर्चना करता है उनकी संतानों की रक्ष्या स्वयम छटी मया करती है। कहते हैं कि भगवान की शक्ती से ही चार दिनों का ये कठीन पुड़त संपन्न हो जाता है। छट को लेकर बिहार में बाजार गुलजार हो गये हैं और वहां रौनक देखने को मिल गही है। कोई दिक्कत तो नहीं आ रही है। ये भी आप लोग इसको देख लेके और जो नाओ के परिचालन पर रोख लगाई गई हैं उसका भी पुरा पालत होना चाहिए। पटना के लिए खास बात है कि ग्रामीन जो छेत्र हैं हमारे सब इस्टियों आए हुए हैं फदादिकारी व आए हुए हैं। ग्रामीन छेत्रों में भी कई बार सप्राइजेश होते हैं। सहरी छेत्र में तो पटना निगर निगम अपना काम करता है। इस न्यूज के सफ्रायों चक हैं जिया अभीनफ प्रोडक्ट्स, प्लाटिनम अगरबत्ती, बाबा लेटी बंडार, इस्लामपो रोट मजफरपूर, चंदरान आएस एकडमी, मेकिंग यूर करियर शाइन, हल्दी राम, खुचियावाला, चॉइस ओफ इंडिया, लेडी इस शूट ऑफ बिसनस एंड, रूरल मैनेज्मेंट, इंस्टिशूशनल एडिया, नारायनपूर अनन्त रोड, मुजफरपूर, वी एल्सीसी, गोला रोड, मुजफरपूर, हरकर की पसंद, ग्रीन इंडिया, आपकी संतुष्टी, मेरी पहचान, गोदरज अप्लाइंसे सोचके बनाया है, बिर्यानी दर्बार, वर्बा कॉफलेक्स मिठनपूरा, मुजफरपूर, प्लाटिनम चृलन स्कूल, सेल्फ बिलीफ, बेस्ट बिलीफ, नाशनल मेडिकल कॉलेज, वीरगंज, नेपाल लेटिस कबरों के लिए देखते रहें, मुज, बेड न्यूस, और ताजा अपडेट पाने के लिए चैनल सब्सक्राइब करना ना भूदे